पिछले वीडियो में हमने types of trading in share market सीखे थे और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो आई बटन में लिंक है, उसे ज़रूर देखना। सो, हमने पिछले वीडियो में investing एंड trading के बारे में जाने थे और आज के इस वीडियो के बाद आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपको इन्वेस्टर बनना है या ट्रेडर। वीडियो शुरू करने से पहले trading और इन्वेस्टमेंट क्या होती है उसे शॉर्ट में समझते हैं। investing का मतलब होता है आपने सपोज को एक्स वाई जेड कंपनी के शेयर बाय किए एंड उसे लॉन्ग टर्म के लिए लाइक फाइव टू टेन ईयर के लिए होल्ड करके रखे और जब प्रॉफिट हुआ तो सेल कर दिए, इट्स कॉल्ड investing. दूसरे तरफ trading से आप शॉर्ट टर्म में हाई रिजल्ट पा सकते हो। कैसे?
मैं नहीं बताऊंगा।
जाओ पिछले वीडियो देख के आओ। आज हम trading और investing को साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे। लाइक किस में रिस्क ज़्यादा है, किस में प्रॉफिट ज़्यादा है, किस में आपको ज़्यादा टाइम देना होगा एंड लास्ट में हम इस वीडियो के कंक्लूजन पार्ट देखेंगे। सबसे पहले आइए जानते हैं trading एंड investing के प्रोसेस को। सो, अगर आपको इन्वेस्ट करनी है देन आपको शेयर बाय करके more than one year hold करके सेल करना होगा। अब आपको investing में बेनिफिट ये होता है कि इसमें आपको वन टाइम ही एफर्ट डालने होते हैं, वो भी शेयर फाइंड करने वक्त। लेकिन इसमें आपको कंपनी डिविडेंड भी देती है जो आपके लिए पैसिव इनकम है। थर्ड, लॉन्ग टर्म में आपका रिस्क कम हो जाता है और प्रॉफिट के चांसेस बढ़ जाते हैं। सपोज़ आपने एक्स वाई जेड कंपनी के शेयर हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा एंड आपने उसे बाय करके फाइव ईयर के लिए छोड़ दिया। देन फर्स्ट ईयर में समझो आपके शेयर ने अच्छे से परफॉर्म नहीं किया एंड शेयर प्राइस कम होके नाइन्टी फाइव हो गया, मीन्स आपको फाइव रुपीज़ का लॉस हुआ फर्स्ट ईयर में। सेम हुआ सेकेंड ईयर में भी, शेयर का प्राइस नीचे गिर के नाइन्टी हो गया। बट जब थर्ड ईयर में कंपनी ने कम बैक किया देन शेयर का प्राइस वन ट्वेंटी हो गया, जिससे आपका दो साल लॉस हुआ था वो भी रिकवर हो गया एंड आप टेन रुपीज़ प्रॉफिट में भी हो। अब जानते हैं trading के प्रोसेस के बारे में। सो, इसमें आपको शेयर बाय करके एक साल के अंदर ही बेचना होता है एंड इसमें बेनिफिट आपको होता है फर्स्ट, इसमें आपको लेवरेज मिलता है जिससे आप कम पैसे से भी ज़्यादा शेयर ले सकते हो। सेकंड, इसमें आपको इंडेक्स फंड बाय करने का ऑप्शन होता है। इंडेक्स फंड मतलब Nifty and bank Nifty. Third, इसमें आपको हाई प्रॉफिट मिलता है। कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं, वो हम आगे देखेंगे। सो, दोनों में trading ज़्यादा रिस्की है बट रिटर्न भी हाई होते हैं, वो आपने सुना होगा।
लोचा लफड़ा और जलेबी फाफड़ा, इसे गुजराती की लाइफ से कोई निकाल नहीं सकता।
भाई डायलॉग बाजी ठीक है, लेकिन इसमें बहुत रिस्क है।
रिस्क है तो इश्क है।
अब इसमें हाई रिस्क क्यों है, आइए जानते हैं। सो, trading में आपको लेवरेज मिलता है, जिससे आपके पास जितना पैसा है उससे आप ज़्यादा के शेयर बाय कर सकते हो, बट प्रॉफिट या लॉस लेवरेज अमाउंट प्लस होके ही मिलेगा। सो, जब आपके पास लेवरेज होता है, सपोज़ आपके पास दस हज़ार है बट उससे आप एक लाख तक शेयर खरीद सकते हो एंड शेयर का प्राइस रोज़ ऊपर नीचे होते रहता है। शॉर्ट टर्म में ये प्रिडिक्ट करना इम्पॉसिबल होता है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा या गिरेगा। That's why trading have high risk. Next point, आइए जानते हैं trading में ज़्यादा प्रॉफिट है या investing में। सो शॉर्ट टर्म में आपको trading ही प्रॉफिट देगा बट लॉन्ग टर्म में investing हाई रिजल्ट देगा। नेक्स्ट पॉइंट, किसमें सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा? इसमें आपको investing बेटर ऑप्शन मिलेगा बिकॉज investing में आपको वन टाइम रिसर्च करना होता है, वहीं trading में आपको कंप्यूटर के सामने बैठे रहना होता है एक अच्छा ट्रेड बाय करने के लिए। एट दी एंड वीडियो के कंक्लूजन पे, so guys according to me आपको दोनों सीखना चाहिए बिकॉज सिर्फ investing करके आप डेली के खर्च नहीं निकाल सकते एंड आप सिर्फ trading करके हाई प्रॉफिट हमेशा नहीं जनरेट कर सकते। वेल गाइस, ये बस मेरा ओपिनियन था, it's totally depend on you. आप खुद फाइंड आउट करो आपको ट्रेडर बनना है या इन्वेस्टर, एंड जो आप डिसाइड करोगे उसे कमेंट में ज़रूर बताना। And guys, thank you so much for completing hundred member family. Next family target है 150 मेंबर्स। सो चैनल पे नए हो तो Subscribe करके ज्वाइन टू आवर फैमिली.